मोती से ना हीरो से ना जेवर से मोती से ना हीरो से ना जेवर से ना किसी खजाने से हमको लगता है डर नेहा दीदी के स्ट्राइक देने से So, hello friends, welcome back to my channel मेरा नाम है पुश्पा और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं रेक्षन चैनल पर वीडियोज बनाती हूँ और कोशिश ये करती हूँ कि अपने लेंग्वेज में अभधर भाषा का प्रियोग ना करो और किसी को भी इतना टोर्चर ना किया जाए कि वो मलब दिमाग की तोर पर परिशान हो जाए तो गाइस जैसा कि आप लोग जान ही रहे हैं नेहा दिदी को आजकल चारो तरफ से घेरा जा रहा है और ट्रोल किया जा रहा है तो प्लीज आजकल वही हो रहा है कि मोती से ना हीरो से ना जेवर से किसी से डरने लग रहा है और यह लगता है कहीं नया दिदी चैनल पर स्ट्राइक ना दे दे तो गाइस क्योंकि अती हो चुकी है किसी जीच की एक दम ठाध हो के रखी हुई कोई-कोई रियक्शन चैनल वाले तो गिल्कुल जादा इतने गिर गए है उनके पोल पर्टी खोलने में लगे हुई अब वहना जब से उनकी देवरानी का एक वीडियो सामने आया है उन्हेंने कम्यूनिटी पोस्ट डाली है कि मैंने कब आपके साथ अच्छा नहीं किया कब मैंने आपके साथ बुरा किया आप मुझे बता दीजिए तो भाई तुमनारे साथ क्या उन्हें अच्छा क्या क्या नहीं क्या क्या बुरा क्या वो सबूत होंगे तो समय आने पर वो सारी चीजे खोल के रखेगी बट अब यह जो तुम कहे रही हो कि मैं इतना नाम नहीं कमाना चाहती ती मैं social media पर नहीं आना चाहती तो अब आप क्या कर रहे हो आप क्या कर रहे हो social media पर आने के लिए daily of live आते हो और अब लोग भी आते हैं तो आप कही न कहीं जरूर comparison कर रहे हो नेहा से क्योंकि आप खुद भी यह चीज पाना चाहते हो जो नेहा जिस उचाई पर पहुँचू तब भी आप उनके बुराई कर रहे हो और उनके बुराई के अलावा आप अपने अच्छाई बता रहे हो इसी वज़े से नेहा को चारो तरफ ट्रोल किया जा रहा है अगर नेहा की देवरानी नहीं आती कंचन तिवारी या उनके खिलाफ कुछ ऐसी बाते नहीं बोलती और साइद उनके पोजिटी जो होती है बाते वो रखती तो इतना ट्रोल नहीं किया जाता अभी डेक्शन चेनल वालों को कहां से मसाला मिलता है वह फेमिली वाले ही तो बताते हैं जब फेमिली वाले कोई चीज बताएंगे तो हम लोग उनके घर देखने तो जान ही रहें कि क्या बात है क्या बात नहीं है